हाय, मैं हूँ योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
Much talked about Hindi remake Vikram Vedha starring Hrithik Roshan, Saif Ali Khan और राधिका आप्टे। बता दें कि इस फिल्म के दो स्केड्यूल्स ऑलरेडी कंक्लूड हो चुके हैं और ऋतिक रोशन एक्सटेंसिव शूट करते हुए नजर आए दुबई में और सैफ अली खान ने भी दिसंबर के मंथ में ट्वेल्व डेज शूटिंग की थी लखनऊ में इस फिल्म के चलते। बता दें कि आज ऋतिक रोशन का बर्थडे है और ऋतिक रोशन के बर्थडे के खास ओकेजन पर मेकर्स ने विक्रम वेधा का फर्स्ट ग्लिम्स अनवील किया। उन्होंने ऋतिक रोशन का किरदार का ग्लिम्स अनवील किया एज वेधा। ऋतिक रोशन ने खुद अपने ट्विटर पर वेधा का लुक शेयर किया। उन्होंने पिक्चर शेयर करने के साथ साथ लिखा Vedha, hashtag Vikram Vedha. Bollywood actress Jacqueline Fernandez काफ़ी टाइम से लाइमलाइट और हेडलाइंस पर बनी हुई है। कॉन मैन सुकेश चंद्रशेखर के केस को लेकर। इसके अलावा जैकलीन फर्नांडिस का जो रूमर्ड रिलेशनशिप था सुकेश चंद्रशेखर के साथ, उसके लिए भी वो हेडलाइंस पर आए दिन बनी हुई है। इसी के चलते एक इंटीमेट पिक्चर आउट हुई थी सुकेश चंद्रशेखर और जैकलीन फर्नांडिस की, जिसमें दोनों एक प्राइवेट मोमेंट शेयर करते हुए नजर आ रहे हैं। इसके बाद जैकलीन फर्नांडिस ने फाइनली अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट अपने सोशल मीडिया थ्रू इशू किया है। उन्होंने लिखा, This country and its people have always given me tremendous love and respect. This includes my friends from the media from whom I have learned a lot. I am currently going through a rough patch, but I am sure my friends and fans will see me through it. उन्होंने साथ में ये भी लिखा, It is with trust that I would request my friends to not circulate any images of a nature that will intrude my privacy and personal space. You would not do this to your loved ones. I'm sure you would not do this to me either. Hoping that justice and good sense prevails. Thank you. Celebrity couple Vicky Kaushal और katrina kaif की शादी लास्ट मंथ हुई थी और कपल ने संडे के दिन अपना वन मंथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया। katrina kaif ने अपने इंस्टाग्राम पर एक पिक्चर शेयर किया जिसमें हम उनको vicky kaushal को हग करते हुए देख सकते हैं। उन्होंने विकी को इस पिक में टैग किया और लिखा, happy one month my love. इसके अलावा katrina kaif और vicky kaushal की क्लोज फ्रेंड नेहा धूपिया ने कमेंट्स में लिखा, happy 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 our gorgeous couple, we love you. दूसरी तरफ vicky kaushal ने एक डांस पिक्चर शेयर की है अपने शादी से ही। ये एक अनसीन पिक्चर है जिसमें हम katrina kaif और vicky kaushal को डांस करते हुए देख सकते हैं। उन्होंने इस पिक को कैप्शन दिया, for ever to go.
Bhool Bhulaiyaa two starring Kartik Aaryan और Kiara Advani multiple hurdles face करते हुए नजर आए कोविड के चलते। अब इस फिल्म के लेटेस्ट अपडेट्स की बात करें तो भूल भुलैया के फैंस ये जानकर काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे कि भूल भुलैया का एक नया अपडेट सामने आया है। वेल, बता दें कि भूल भुलैया जो ओरिजिनल मूवी थी उसमें अक्षय कुमार, परेश रावल और बाकी सारे एक्टर्स को अपने परफॉर्मेंसेस के लिए जाना जाता था, लेकिन इस फिल्म में जिस एक्ट्रेस ने पूरे शो को, पूरे मूवी को बरकरार रखा वो थी विद्या बालन अपने स्पेक्टेकुलर परफॉर्मेंस के साथ। अभी भी अगर हम उनका परफॉर्मेंस जो है याद करते हैं तो वो एक अलग ही एक्सपीरियंस होता है। वेल, बता दें कि विद्या बालन मंजुलिका किरदार निभाने के लिए एक बार फिर रेडी हैं और इस बार हम उन्हें मंजुलिका के रूप में देखेंगे भूल भुलैया टू में, और इसे किसी ने नहीं बल्कि अनीस बाज़मी इस फिल्म के डायरेक्टर ने कंफर्म किया है। बढ़ते हुए कोविड केसेस के चलते आए दिन किसी न किसी बॉलीवुड सेलिब्रिटी की खबर सामने आ ही जाती है जो कोविड से संक्रमित हो चुके हैं। लेटेस्ट बॉलीवुड सेलिब्रिटी जो कोविड से संक्रमित हुई हैं वो है ईशा गुप्ता। जी हाँ, Esha Gupta recently Covid nineteen से संक्रमित हुई। उन्होंने इस सब के चलते बाद में अपने सोशल मीडिया पर ये कंफर्म किया। उन्होंने लिखा, Despite the utmost precautions, I have tested positive for COVID nineteen. I have been following the protocols and have isolated myself and currently under home quarantine. साथ ही में उन्होंने लिखा कि वो रिक्वेस्ट करती हैं कि सब सेफ रहें और ईशा ने ऐड किया, I am sure I will come back stronger and better out this time. Please stay safe and mask up. Take care of yourselves and others. Don't forget to mask up. I love you all. Bollywood actor Kartik Aaryan की कई सारे इंप्रेसिव मूवी लाइनअप्स बनी हुई है, जैसे कि भूल भुलैया टू, फ्रेडी, शहजादा और कैप्टन इंडिया। बता दें कि इन सब फिल्मों में से one of the most exciting film बताई जा रही है शहजादा। वेल, इस फिल्म की शूटिंग चल रही है और इस फिल्म में बॉलीवुड एक्टर कार्तिक आर्यन के साथ कृति सेनन नजर आने वाली है। ये एक ऑफिशियल रीमेक है अल्लू अर्जुन की ब्लॉकबस्टर अला वेंकटपुरमुल्लू का। इससे पहले हमने कार्तिक आर्यन और कृति सेनन को फिल्म लुका छुपी में देखा था और ऑडियंस ने इस पेयर को काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया था, इसलिए एक बार फिर हम दोनों को शहजादा में देखने के लिए काफ़ी एक्साइटेड हैं। इन दिनों कार्तिक आर्यन इस फिल्म की शूटिंग में बिजी चल रहे हैं गोरेगांव मुंबई फिल्म सिटी में, और वहीं कार्तिक के इस फिल्म से कुछ फोटोज़ लीक हुई हैं जिसमें हम उनको एक मिडिल क्लास मैन के रूप में देख सकते हैं।
हॉलीवुड एक्ट्रेस समंथा लॉकवुड, जिन्होंने मूवीज जैसे कि शूट the hero और हवाई फाइव में काम किया है, बता दें कि उन्होंने कुछ रूमर्स पर रिएक्ट किया। ऐसे कई सारे रूमर्स सामने आए कि वो salman khan की नई गर्लफ्रेंड है, क्योंकि दोनों को साथ में स्पॉट किया गया था और कुछ पिक्चर्स भी वायरल हो रही थी। एक इंटरव्यू में समंथा ने सलमान को वेरी नाइस गाय भी बुलाया, लेकिन उन्होंने साथ में इन रूमर्स को एड्रेस करते हुए ये कहा कि वो बॉलीवुड एक्टर ऋतिक रोशन से भी मिली, तब तो किसी ने कुछ नहीं कहा, लेकिन जब वो salman khan से मिली और उन्होंने salman khan का फिफ्टी सिक्स्थ बर्थडे अटेंड किया तो लोगों ने ये रूमर्स क्रिएट करना क्यों शुरू कर दिया। लास्ट मंथ वो ऋतिक रोशन से भी मिली थी और उन्होंने इसके पिक्चर्स भी अपने सोशल मीडिया पर शेयर किए थे, लेकिन तब इतने रूमर्स आउट नहीं हुए थे जितने salman khan और समंथा के हुए। बॉलीवुड एक्ट्रेस जाह्नवी कपूर अपने सोशल मीडिया इंस्टाग्राम पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आती हैं। हाल ही में जाह्नवी कपूर ने कुछ सीरीज़ ऑफ पिक्चर्स शेयर किए जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं, जिसमें से हम एक पिक्चर में जाह्नवी कपूर को थर्मोमीटर के साथ पोज करते हुए देख सकते हैं। बढ़ते केसेस के चलते सेलिब्रिटीज़ अपने घर पर हैं और सेफ रहने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो वायरस से संक्रमित ना हो। इन दिनों जाह्नवी कपूर भी अपने घर में हैं और उन्होंने इन सीरीज़ ऑफ पिक्चर्स के साथ कैप्शन में लिखा that time of the year again, जिसमें हम उनको एक पिक में थर्मोमीटर के साथ पोस्ट करते हुए देख सकते हैं, तो दूसरे पिक में हम एक पेंटिंग का फोटो देख सकते हैं। तीसरे पिक में वो एक बुक पढ़ती हुई नजर आ रही हैं क्योंकि एक बुक का पिक्चर है। उन्होंने एक वीडियो भी शेयर की है अपने पेट डॉग की। बॉलीवुड एक्ट्रेस दिशा पाटनी एक बीच बेबी हैं और ये हमें उनके इंस्टाग्राम पोस्ट से पता चलता रहता है। वो कई सारे बीच और पूल के पोस्ट्स अक्सर अपने इंस्टाग्राम पर शेयर करती हुई नजर आती हैं। हाल ही में मालदीव से उन्होंने एक पिक्चर शेयर की जिसमें हम उनको पूल में अपना बैक पोज देते हुए देख सकते हैं। यहाँ Disha Patani baby pink colour के बिकिनी में नजर आई और इसी के चलते कई सारे सेलिब्रिटीज ने दिशा पाटनी के इस फ्लॉलेस फोटो पर कमेंट भी किया। उनके रूमर्ड बॉयफ्रेंड टाइगर श्रॉफ ने भी इस पिक्चर पर कमेंट किया। उन्होंने फायर इमोजी से दिशा पाटनी को अप्रिशिएट किया। इसके अलावा फैंस और फॉलोअर्स ने इस पिक को लाइक और कमेंट किया। Bollywood actress Tara Sutaria currently सबकी हॉट फेवरेट बन चुकी है। उनकी लास्ट रिलीज फिल्म तड़प ने काफ़ी अच्छा किया था बॉक्स ऑफिस पर और अब वो एक साइनिंग स्प्री पर चल रही हैं। रिपोर्टेडली एक्ट्रेस ने अपना फर्स्ट सोलो फिल्म साइन कर लिया है। एक्ट्रेस की जो अपकमिंग फिल्म है वो बैंक रोल की जा रही है कबीर सिंह प्रोड्यूसर मुराद खेतानी द्वारा। टैबलॉइड्स की माने तो एक्ट्रेस ने ऑलरेडी इस फिल्म को साइन कर दिया है। ये एक सोलो थ्रिलर ड्रामा फिल्म है और एक स्टोरी है एक सर्वाइवर की, एक यंग गर्ल की, जिसमें तारा सुतारिया उसका किरदार निभाते हुए नजर आएंगी। इस फिल्म की स्टोरी जो है वो एन एच टेन की तरह बताई जा रही है, जिसमें अनुष्का शर्मा नजर आई थी।
आज के लिए इतना ही। latest bollywood news और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.